तूफान आंधियों में तूने मुझे को थामा तूफान आंधियों में तूने मुझे को थामा तुम कृष्ण बनके आए जब मैं बना सुदामा करता नहीं मैं कुछ भी सब सरे आम हो रहा है मेरा आपकी क्रपा से सब काम हो रहा है करते हो तुम कनया मेरा नाम हो रहा है करते हो तुम कनया मेरा नाम हो रहा है मेरा आपकी क्रपा से सब काम हो रहा है मेरा आपकी क्रपा से सब काम हो रहा है करो जग में रहकर कुछ नाम करो कुछ काम करो कुछ काम करो जग में रहकर कुछ नाम करो यह जन्म हुआ किस अर्थ अहो समझो जिसमें यह व्यर्थ नहो कुछ तो उपयुक्त करो तन को नरहो न निराष करो मन को नरहो न निराष करो मन को संभूिो कि सुयोग न जाये चला बेटा बड़ि भागिसे मिलता यह मनुष्का जन्म केते हैना चोराँसी लख योनियों में बटकते रहतें तर किस का जन प सूह है इंसान का जन्म मलता है लोक्त है संभुलो किस्वयोग नजाय चला कभ व्यर्थ हुआ सदुपाई भला अखिलेश्वरहें अवलंबन को नर हो न निराश करो मन को नर हो न निराश करो मन को एक और बोनस सुनाय जाएब आपको ठीक है ना अब एक मेने तक मत बोलना कि जाना सुनाओ आप लोगों को सबको पता है भगवान राम का राजतिलक होने वाला था क्या होने वाला था राजतिलक अगली सुबह राजतिलक होने वाला था और फिर विधी क्या लेखा था विधाता ने कि उनको कहा जाना पड़ा वन्राज जाना पड़ा और माध्यम कौन बनी कैकई माता कौन माध्यम बनी कैकई माता बहुत प्रेम करती थी वो बगवान राम को बगवान राम को भरत से भी क्या करती थी वो बहुत अधा प्रेम करती थी लेकिन कहते ना भई देवताओं को क्या करवाने थे अशुरों का नास करवाना था तो उनको कहा भेजना था वन में भेजना था तो इसलिए विचारी किसको माध्यम बनाया के कई को माध्यम बनाया, लेकिन अब माध्यम बन गई तो उनको पस्चाताब हुआ के नहीं हुआ है ना, तो बच्चों देखो कि हमसे कोई गलती हो जाती है जीवन में, ठीक है तो उसका पस्तावा जो होता है ना, वो हमको अच्छी तरह से जीने नहीं देता वो बार-बार हमारा क्या करता है पीछा करता है वो, तो हमें घूल के भी गलतियां नहीं करनी चाहिए कोशिश करनी चाहिए बटा, गलती ना हो अपने से तो इसमें जब बटा, भरजी जिससे में बनवास मिला था तो भरजी तो ननिहाल गए हुए थे है ना, तो जब वो पिता का दिहान थो गया तब जब वो आए तब उन्हें पता चला कि कौन नहीं है यहाँ पर भगवान राम तो है नहीं तो वो अपनी मां से क्या हो गए गुस्सा हो गए, बहुत ज़दा डेथ हो गई मुझे लग रहा है उनकी मुझे एग्जेक्ट याद नहीं है रभींद्र जेयन तो उनकी यह गीत है वो मैं सुना रहा हूँ आपको भरजी कह रहे हैं कौन बोल रहे हैं? भरजी बोल रहे हैं ओ मैया तुने काठानी मन में राम सिया ओ मैया तुने काठानी मन में राम सिया भेज दाएरी बन में क्या ठानी तुमने मन में जो राम और सिता को कहा भेज दिया? बन में भेज दिया जद पिभरत तेरो ही जायो तेरी करनी देखला जायो अपनों पद तुने आप गवायो भरत की नजरन में राम सिया भेज दैरी बन में जदपी भरत तेरो ही जायो भरत यद्यपी तेरा ही पुत्र है तेरे कोक से उसने जन्म लिया है जदपी भरत तेरो ही जायो तेरी करनी देखला जायो है मा तुने ये क्या किया किया कि तेरी इस काम को देखके आज उसे खुद को क्या रही है शर्मा रही है जदपी भरत तेरो ही जायो, तेरी करनी देख लजायो, अपनो पद तुने आप गमायो, हैना हम बेटा हमारे बुरे कर्मों के द्वारा अपनी पद प्रतिस ठाको क्या कर देते हैं? गमा देते हैं, तो अपनो पद तुने आप गमायो, किस की नजरों में? भरत की नजरन में मेहल छोड़ वहां नहीरे मढईया सिया सुकुमार संग दो भईया काहू बिच्छ तर भीजत होंगे तीनों मेहन में राम सिया भेज दैरी बन में महल छोड़ वहां नहीरे मढईया कहां पहें बताओ वो तीनों बन में भटक रहें महल तो छोड़ो वहां क्या नहीं है जोपड़ी भी नहीं है महल छोड़ वहां नहीरे मढईया सीया सुकुमार बिटा राजा किन की पुत्री थी जनot की पुत्री थी जो महलों में से कभी कदम भार नहीं रखा आज वो कैसे गुम रही है नंगे पैर बन में नंगे पैर गुम रही है सिया सूकुमार संग दो भईया काहू बृच्छतर बीजट होंगे किसी पेड़ के नीचे बरसात आ जाती तो क्या करते हैं बताब पेड़ के नीचे खड़ जाते हैं काहू बिछतर भीजत होंगे तीनों मेहन में रामसिया भेज दैरी बनने कोसल्या की छिन गई बानी रोई न सकी उर्मिल दीवानी के कई तो बस एक रानी रह गई महलन में रामसिया भेज दैरी बनने कोसल्या की छिन गई बानी बेटा जिसका बेटा सुबह क्याले होने वाला है रास्तिलक होने वाला है उस मा का बेटा अब कहां चला गया वनवास चला गया उसकी मुझे सब्द नहीं निकल रहे बोला ही नहीं जा रहा उन पर कोसल्या की छिन गई बानी बानी किसको बलते है बानी को आवास को कोसल्या की छिन गई बानी रोए न सकी उर्मिल दीवानी उर्मिल कौन थी उर्मिला लक्षमन की पतनी है ना उसमें वीचारी ने बहुत काम मुझे भी ले चलो बहिया दीदी जा रही है साथ में तो मैं भी चलूँगी तो लक्षमन ने का कि अगर तुम मेरे साथ चलोगी तो मेरा जो ध्यान है वो तुम्हारी उसमें रहेगा मुझे तुम्हारी भी क्या करनी पड़ेगी देखभाल करनी पड़ेगी तो मैं अपने भहिया भावी की क्या नहीं कर पाऊँगा सेवा नहीं कर पाऊँगा इसलिए तुम कहां रहो यहीं पे रहो और उसको सपद दिल आके गए थे बेटा अपनी पत्नी को लक्षमन जी कि मेरे पीछे से तुमको रोना नहीं है रोए ना सकी उर्मिल दीवानी आंसु नहीं आना चाहिए आपके रोए ना सकी उर्मिल दीवानी कि कई तू बस एक ही रानी रह गई महलन में अब तू अकेली रानी बन के कहां रहे इन महलों में तो ये शब्द किस ने किस को कहे भरत जी ने और अपनी मा को कहे